कितला अफसत और स्रमनाक बाते कहीं विधान सवाब हैं वो आप लोग जानते हैं और फिर दूसरी बात हमारे ऐसे जुरूल कास्ट के नेता जो नितीज कुमार से उमर में भी बड़ा हैं राजनीतिक जीवन भी उनसे लंबी है और कर सकते हैं कि क्वालिफिकेशन उन्होंने 69 में फ्राप्त किया और जीतन मांजी 66 में डिग्री आउनर्स के साथ आया है कान्य का मतलब कि कम से कम विधान सवा में चुने हुए छोटे बड़े कोई भी हो सभी बानिये सदसुआ करते हैं उनके परती आदर सुचक सबने निकालना चाहिए खाँ कि लेकिन दितिश कुमार ने तुन तलांक की बाते की और कहा कि जीतन मांजी को कौन कहता है कि मुखमंत्री है यह इप र сов equally है तो इस तरह से अपमानित किया गया, हम समझते हैं कि वो जीतन मानजी का अपमान नहीं है, सभी बिहार और हिंदुस्तान के जो दलिक लोग हैं, उनका अपमानुन होने किया, एक द्राज का मुख मंत्री जो तेरह क्रोर जनता का परतिनिधित्व करते हैं, और उनके मुखार पिंड से ये सारी बातें जो आई, ओर दिश्चित रुप में विचार दिये हैं, और जीतन मान जी क्या बह रहा था, और लोग कहते हैं, हमारे और भाजपा के बहें नेता बोलेंगे, कि जो आरच्छन समंधी बील लाया, और कोटा बढ़ाने की बील लाया, अड़ीशन मे भी हम लोग साब एक मत से उसको पारित किया समर्थन दिया, तो फिर उसमें बिरोध की कौन बात आती है, सिर्फ हमने ये कहा, कि बावाभीम राव अंबेत कर, जब समिधान लागू करने की बात हुई, और रच्छन देने की बात हुई, तो हुने कहा था, कि दस वर्षों म समिक्षा होनी चाहिए, आप 18 ब्रस बेतित कर दिये, आपके छोट बड़े भाई भी 15 ब्रस मुख मंत्री में रहे, आखिर क्यों नहीं इसका समिक्षा हुआ, और हम बताते हैं, कि 16 परतिसत कोटा हमको होना चाहिए था, अगर आज जांच किया जाएगा, तो वो 7 या 8 पर अधिकारी हमारे सिडूल कास्ट के हैं, उनके लिए 1971 में ही रोष्टर लागू है, और रोष्टर लागू होने को उपरांद 16 परतिसत परमोशन में आरक्षन मिलना चाहिए, लेकिन आज हमारे सिडूल कास्ट और सिडूल टाइप्ष के पडाधिकारियों के गिन्ती अगर की जाए, तो तीन पॉइंट साथ परतिसत उनका परत्र निरित्व है, एक केक सरतावदी में पूरा होगा मानने हैं मुखमंती जी, हमको यह बताए और इसकी समीशा कीजिए, इसके लिए आयोग बनाए और कोई कार्ज करम अपनाए इतने ही कहने पर भढ़क गए कि इसको कुछ आता है, इसको हमने मुखमंती बनाया, हम करते हैं कि आपको भाजपा ने मुखमंती बनाया, आप भाजपा को धोखा दे करके, अब आप राज़त में आया है, राज़त में मुखमंती बनाया, आप कहां मुखमंती बने हैं, आप भी तो इसी तरह से ढूल मूल नीती करकर करके पल्टू राम बनकर करके आज सत्ता में और जीतन मांझी को आप अपना सभाब से नहीं बनाया था आप समmy 여자 ऑन्सीपटी में भूईयां मुशार का सेलोक्राइए अब भुईया मुसा लोग बाव सीधा होता है हम इसको बना देंगे तो जो कहेंगे वो करेगा चुकि 2014 में सुनाव जब हार गए तो सब जगह से ठूठू होने लगा कि आप रिस्तिफा दो इस्तिफा दो तो इस्तिफा ना दे करके एक ऐसे मुलाइम आदमीयों को बनाने का कोशिस किया कि जो वो कहें वो करें और दो महिना तक सच्मूट में हमने किया बाद में आप फी लोग ने कहा कि जितन मांजी रवारस टेंप है जितन मांजी रिमोट से चलता है तो फिर हम अपना काम शुरू किया तो उनका पेट में दरद होने लगा बहुत सारी बाते किया है वो आपके सामने है और आज बावा भीम राव अम्वेदकर के चर्णों में अपना मालात पहना करके और हम लोग रिकॉंसाइल करना चाहते थे कि बावा हम लोग क्या करें निटिश कुमार को सत्बूधी दें और आज ताला नहीं खोला गया विधा दलीत पिश्रावर के लोग महिला लोग नहीं बरदास करेंगे और ऐसा नकिये हैं तो हम लोग सठ के बाद डिल्ली के जो हम राजधानी है वो राजगाट में भी महात्मा गानी के सामने भी हम लोग प्रात्ना करेंगे की निटिश कुमार के सत्बूधी दें और लोगों स कहेंगे कि ऐसे आदमी जो दिमाग्या पल मनेक तरह से दिवाल या फन हो गया है उनका दिमाग का ऐसे लोगों को मुख मंत्री के पद पर रहने का कोई हक नहीं इसके लिए भी जरूरत पड़ी तो कानूनी करवाई भी हम लोग करने को सुचा है हमें यही कहना है आशिरवाद इजी कॉन ग्रूप भरोसी का दूसरा नाम हम सिर्फ घर नहीं खुशिया भी बनाते हैं आशिरवाद रोस वैली जिसमें हैं प्रीमियम फ्लैट्स विट आल मॉडरन अमैनिटीज पटना में लेना चाहते हैं अपने सपनों का आशियाना तो कीजिए हमारे न नमबरू पर संपर